मिवाच जिले की नगीना की धर्ती से दुनिया में गुझेगा सहीद राजा हसनखा मिवाथी का नाम परदे सद्यक्ष नायब सेनी राणा सांगा के साथ देकर मिवाथी राजा ने लिखी थी वतन परस्ती की मिसाल नो मार्च को टेक्टर टोली और पैदल पहुझेंगे मिवाथ के लोग भाजपा परदे सद्यक्ष नायब सेनी ने सोमवार को का की नगीना की धर्ती से हसनखा मिवाथी की सहाधत का बिगुल दुनिया में बजेगा इस लकीर को बड़ा करने के लिए नो मार्च को परदे सत्रे रेली रखी गई है मुख्या मंत्री मनोरलाल खटर 17 मार्च 1527 बलिदान दिवस की छुट्टी करने की घोजना भी करेंगे महाविदाल्य में लगने वाली उनकी परतिमा का लोका प्रण भी किया जाएगा ट्रोली और गाडियों में आएगी बलकि हजारों की संख्या में पैदल भीड रेली का हिस्सा बनेगी उन्होंने का की एक लाक करोड रुपे के बजट से दिल्ली मुंबई एक्सप्रेक्ट वे जिले के बीचो बीच बनाय गया है यहां 371 करोड रुपे की रेनिवेल परियोजना से घरों तक पानी पहुँच रहा है रोज का मेव में ओध्यगिक नगरी विक्सित की गई महिलाओं को मुप सिलेंडर किसानों को किसान सम्मान निदी के 6,000 रुपे और गरीबों को इलाज के लिए 5,000,000 रुपे के आईश्मान कार्ट बनाये गए हैं पर्दे सद्यक्ष ने बिहार के पूरो मुक्य मंत्री लालू यादाव पर तंज कस्ते हुए काकिव बुढ़ापे में भोकला गए हैं उनकी परदार मंत्री पर कीगल टिपपनी के लिए उन्हें बिना सर्थ माफी माँगनी चाहिए वहां हमारी सरकार बनने के बाद वे तरे तरे की बाते कर रहे हैं आजपा निता हभीब हवन नगर जिला महा मंत्री सिव कुमार जपरुद्दीन सोनु राजा चमेत दरजनों पददिकारी मोजूद रहे देखिए हमारे लिए बड़े गरव की बात है कि परदेश के सस्वी मुक्य मंत्री आदनिया मनोहरलाल जी सहीद हसंखा मेवाती जिनको आस्सकी आदी नहीं किया गया जिनके एक बड़ी कुरवानी है जिनने इस मेवात के सुरक्षा के लिए इस मेवात की रक्षा के लिए अपने आपको कुरवान किया है ऐसा महन विक्तितव उनकी सहीदी के उपर परदेश के सस्वी मुख्यमंत्री आधरिया मनहरलाल जी नौ तारिक को ग्यारां बजे यहां बढखली चौंक के उप्पुरे का भवे जंसलाव को सुम्भोदित करेंगे उनकी याद में उनसे लोगों से बाचीत करेंगे उन्होंने जो कारिया किये हैं उनसे लोगों को जानकारी होनी चाहिए प्रद्थो आजसक यह देश के अंदर दुर भाग pushing को तो याद ही नहीं किया गया पहली बार है कि मनहरलाल जी की सरकार के अंदर ओन महापुर्सों को जिन्हों ने इस देश की एक जुटता के लिए अपने महन कुर्बानिये दी हैं ऐसे सब महन व्यक्तियों को महापुर्सों को आद्ञिया मनोहलाल जी के नित्रतों वाली सरकार राज़सर के उपर उनको मनाने का मौका हमें मिल रहा है यह हमारे लिए बड़े गरव की बात है चाहे भगवान वालमी की महराज की जेनती हो चाहे गुरु रविदास जी की जेनती हो गुरु नानक देव जी का चाहे सड़े 500 साला हो चाहे गुरु तेक्द बहद्दुर जी का सड़े 300 साला हो और चाहे संत कबीर की जनती हो डॉक्टर भीम रावंबेडकर की जनती हो और चाहे महाराना परताब की जनती हो और चाहे भगवान परशुराम की जनती हो राज्यस सर के उपर हमें मनाने का मौका आदनी मुख्यमंतरी जी ने दिया उसी कड़ी के अंदर जो हमारे सहीद हसन मेवाती जिनको आस्टा की आदनी किया गया आदनी मुक्या मतरी मनहरलाल जी उनको राज्यस्तर के ओपर ये कारेकरम आयोजन करके जिसके अंदर लाखों की संख्या के अंदर लोग आएंगे लोगों के अंदर एक बड़ा उत्सा और जोस देखने को मिल रहा है इन दस वर्स एक पिछड़ा जिला छोड़कर के उसमें कोई भी विकास की गतिविदी कांगरस के लंबे समय के कारेकाल के दौरान नहीं रही है परंतु नरेंदर मोदीजी और मनहरलाल जी के डबल इंजन की सरकार जिस परकार से आदनी परदान मंतरी नरेंदर मोदीजी ने जो जो वहाँ पर जुरूरत के अनुसार जो वहाँ पर कारिया थे वो सब कारिया उन जीलों के अंदर हुए हैं और उसका परिणाम ये निकला कि वो धिरे धिरे करके जीले जो आकांक्शी जीले थे जो पिछड़े जीले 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 कांगरस मानती थी वो अब धिरे धिरे कर आज हमारी सारी उच्छ लीडर्सिप यहां पर बैठी है मैं एक बड़े विश्वास और फगर के साथ ये बात कह रहा हूँ क्योंकि मेवाद के अंदर जो जो उत्सा मैं देख रहा हूँ यहां पर कॉंग्रस का खत्ता भी नहीं खुलेगा कॉंग्रस की जमानत जबतोगी यहां से तीन के तीन कमल के फूल खिलेंगे और लोग सभा के अंदर भी पिछले चुनाव के अंदर जो बोट आई हैं उससे बड़े मेंड़े के साथ तीसरी बार यहां कमल का फूल खिलके नरेंदर मोदी जी को तीसरी बार परदान मंतरी बनाने का काम मनोहरलाल जी को तीसरी बार मुख्य मंतरी बनाने का काम और उसके अंदर मेवात जिसको कॉंग्रस एक पिछड़ा जिला मानती थी जिसको कॉंग्रस एक बैकवर्ड जिला मानती थी अब मेवात ने यठान लिया है कि कमल को खिलाने का काम करेंगे और मनोहरलाल जी को तीसरी बार मुक्या मंतरी बनाने का और नरेंदर मौदी जी को तीसरी बार परदान मंतरी का काम करेंगे पिछले दस वर्सों में जो काम हुए हैं और इतने काम यहां पर हुए हैं कि चाहे यहां पर जो पेजल की प्रियोजना है लग भग 263 क्रोड रुपे की जो नू विधान सभा के अंदर हर घर के अंदर जल और सुच जल पहुंचाने की बात है चाहे यहां पर के अंपी जो कुंडली माने सर पलवल मारक जो बना है वो मेवात के अंदर से ओकर के गुजरा है इससे मेवात को एक विकास की नई दिसा बनी है चाहे मेवात के अंदर दिल्ली बंबे वरोदरा एक्सप्रेस वे बनाने की बात है वो भी मेवात के अंदर से ओ पुनानी, मेडिकल कॉलेज बनाने की बात है, जो पहली बार ये हरियाना पर्देश के अंदर नू को दिया गया है, और इससे यहां के नू के लोगों को एक रोजगार के भी साधन खड़े हुए है, चाहे नू के अंदर बिना पर्ची, बिना खर्ची के युवाओं को रोज इससे यहां के उस्चरार दिया गया है, इससे एक पर लोगों के अंदर प्रूज्टिव मैस से है यह काम करने वाली कार है, यह सबी के हित को सुरक्षत रहते वाली के हैं, और सभी लोगों आका किया है, कि हम कामल का खूल ख दस लोग सभा पिछले बार जिती थी, अब की बार और बड़े मेंड़र्ड के साथ, बड़े बहुमत के साथ, जादा मोट्टों के साथ जीत करके, हरियाना नरेंदर मोदी जी को, तीसरी बार परधान मंत्री बनाने में, अपनी भूमी का अहम अदा करेगा, अगर आप लोग देखेंगे कि ये घटिया से घटिया टिपनी, इससे भी नीचे ये जा सकते हैं, जो व्यक्ति ने ब्रष्टा चार किया, जिस व्यक्ति ने पसूँं का चारा खा लिया, पसू भी बुखे रहे इनके सासनकाल के अंदर, पसूँं को भी चारा नहीं मिल पाया, और वो लोग जो बिहार के अंदर, अगर सड़क की गाउं के लोग बात करते थे, लालू परसाद यादव एक बात बोलता था, कि वही मैं तो सड़क इसलिए नहीं बनुग रहा, वहां के लोग बताते थे, क्योंकि मैं बिहार के अंदर रहा हूं, वहां मैंने काम किया, लोग बताते थे, कि जब हम मांग लेकर के जाते थे लालू परसाद के पास, इमारे गाउं को सड़क मिल जानी चाहिए, कहा मैं तो इस करके सड़क नहीं बना रहा, आप लोग कहा दारू बेचने का काम करते हैं, पुलिस आती है, इतना कहा आप खुदर बुदर हो जाएंगे, जब तक पुलिस आएगी, इस कार्ण से कहा मैं आपका रस्ता नहीं बना रहा है, जड़क नहीं बना रहा है, ये सोच लालू की थी, वो सारा का सारा पैसा, वो ब्रश्चा चार की भेट चड़ता था, वो सारा का सारा पैसा, पसुओं को भी नहीं बकसा, उनको भी खाने का काम किया, और उसका प्रिणाम ये कि जेल के अंदर पड़ा है, उसको प्रफायार दर्ज है, और वो सजायाफता है और इस परकार के अबदर टिपनी ऐसे जो सजायाफता लोग हैं उनके लिए सोबा नहीं देता क्योंकि वो पहले ही सजायाफता है इस परकार की बाते हैं वो घटी अस्तर की बाते हैं परन्तो देश की लोग जानते हैं कि नरेंदर मोदी जी ने देश क किस दिशा के अंदर लेकर के गए हैं बिहार को भी आधनिया नरेंदर मोदी जी ने इन दस वर्सों के अंदर विकास की एक नई दिशा देने का काम किया है असी क्रोड परिवारों तक लगाता रासन पहुंचाने के ब्रवस्ता की है और बिहार के अंदर भी सड़कों का जाल बचाने का कारिया नरेंदर मोदी की सरकार में किया है और आज बिहार भी विकास के मामले में पीछे नहीं है जो लालो परसादी आदव के समय के अंदर बिहार पिछड़ा राज्या था बैकवर्ड राज्या था आज वो भी दिरे-दिरे करके अग्रनी राज्यों किसे रहने के अंदर शामिल हो रहा है देखिए ये तो उनको पूछने की जरूरता है जिसने एक वेस्चन पूछा है कि आप लोग 55 साल तक इस देश के उपर सत्ता में काबिज रहे हैं आप 55 साल तक सोते रहे वो महापुर्सों की याद क्यों नहीं आई जिन महापुर्सों की याद मनहरलाल जी के सरकार के अंदर आई है जिन महापूर्सों को लगाता उनके दिवसों को उनकी सहीदी दिवस को उनकी जन्तियों को लगाता राजस्तर के उपर मनाने का काम वो मनहलाल जी की सरकार कर रही है वो कहां सोय हुए थे वो तो एक परिवार का गुंगान करते थे एक परिवार की परिकर्मा करते थे उससे बाहर नहीं निकलते थे और उसका नुकसान वो प्रदेश के लोगों को होता था ग्रीव व्यक्ति को होता था और उसी का करण है कि मेवाद पिछड़ता चला गया मेवाद के अंदर विकास कारिया नहीं हुए इन दस वरसों के अंद उद्धार विकास की एक नई जिसा दसा तै की है इसको टिक्ट देना है इसको नहीं देना है यह परलियमेंट्री बोड की अमारी पावर है और वो पावर अपने आप देख करके वो करते हैं हमें जो भी विक्ति जीतना वड़ा है उन सब को पुछा था कि उपर आरोफ लगा रहे हैं कि नोक्रियें हमारे सासन वे दिखती थी कि में जे तथ्या चाहिए मैंने तो उनको ये कहा था कि तथ्या तो हर्याना परदेश का युवा है तथ्या तो हर्याना परदेश के युवाओं के माबाप हैं जो जमीन बेच करके जो बैंक से निकल वा करके कहीं से रिन लेकर के जो पैसा देते थे नोक्री के लिए नोक्री भी नहीं बार लगती थी पैसा भी चला जाता था, जमीन भी बिक जाती थी, कर्जा भी चड़ जाता था, फिर भी नोकरी नहीं मिलती थी, ये हर्याना परदेश के ही युवा बोलता है, हर्याना परदेश के युवाओं के माबाप बोलते हैं, परंतु मनहरलाल जी के कारेकाल के अंदर, आज हर्याना प्रदेश का युगा बोलता है कि आज बिना प्रक्ची बिना खर्ची के युगाओं को रोजगार मिलना है